तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आपके Aadhar card se kitne sim chalu hai. कहीं आपके Aadhar card का गलत यूज करके कोई सिम एक्टिव तो नहीं किया गया है। तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपके आधार से कितने sim chalu hai. तो सबसे पहले आपको गूगल पे टाइप करना है sanchar saathi. टाइप करते ही आपके सामने sanchar saathi सबसे ऊपर में आपको दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस का ऑफिशियल साइट आपके सामने खुल गया है। ठीक है, ये ऑफिशियल साइट है गवर्नमेंट सरकार का। तो इसमें हम आपको बताने वाला हूँ कि किस ऑप्शन में जाकर आपको पता चलेगा। देखिए आपके सामने दो तरह का ऑप्शन दिख रहा है, एक ब्लॉक your या लॉस्ट स्टॉलन मोबाइल, यानी आपका अगर मोबाइल का मोबाइल खो गया तो उसको आप यहाँ से ब्लॉक भी कर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन दिखा रहा है कि आप अपना नो योर मोबाइल कनेक्शन, आप अपने आधार के नंबर से पता कर सकते हैं कि आपका कितना sim chalu hai उस आधार से। ठीक है, तो मैं आपको दूसरे वाले ऑप्शन, पहले वाले ऑप्शन पे आपको वीडियो मैं दूसरे बार बनाऊंगा। अभी मैं आपको आधार से कितने sim chalu hai उस पर मैं आपको बताने वाला हूँ, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं सबसे पहले ऊपर में आपका Mobile number मांगा गया है, तो आपके आधार पे जो Mobile number है आपको यहाँ टाइप कर देना है। ठीक है, उसके बाद कैप्चा फिल कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। ठीक है, ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल साइट है। ठीक है, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, एकदम वेरीफाइड साइट है। तो आप यहाँ पे ओटीपी डाल के लॉगिन कर ले। जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो आपके आधार से जितने भी सिम निकाले गए हैं सब आपको यहाँ शो करने लगेगा। तो मेरे आधार से सिर्फ एक Mobile number, एक मोबाइल sim card निकाला गया है, तो वह यहाँ शो कर रहा है। अगर आपको बहुत सारे मल्टीपल दिखते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ तीन ऑप्शन दिख रहा होगा सामने, देख सकते हैं। ठीक है, not my number, not required, required. ठीक है, तो आपको क्या करना है, अगर कोई सा भी अगर नंबर आपका नहीं है तो आपको उस पर क्लिक करना है और नॉट my my number पे क्लिक करके रिपोर्ट कर देना है। ठीक है, इससे क्या होगा, वो सिम आपका बंद कर दिया जाएगा। ठीक है, अगर आपका ही नंबर है तो आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर किसी और का नंबर अगर है और आपको पता भी नहीं है कि वो किस आपका नंबर नहीं है, तो आपको उस पर क्लिक करके नॉट माई नंबर पे करके रिपोर्ट कर दीजिएगा, तो आपका वो नम, आपके आधार से वो नंबर हट जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा।